आपने ये तो सुन लिया होगा कि छात्रवृत्ति के फॉर्म की डेट बढ़ा दी है। छात्रवृत्ति के फॉर्म की लास्ट डेट इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस कर दी गई है, यानी कि आप 31 दिसंबर तक आप scholarship के फॉर्म भर सकते हो। और सभी लोग इस बात से निश्चित हो चुके हैं कि चलो ठीक है, एक महीने डेट बढ़ चुकी है, अब आराम से scholarship का फॉर्म भरेंगे। तो यहाँ पर आप सभी को मैं बताना चाहूँगा कि scholarship के फॉर्म की डेट बढ़ाने से आप scholarship का फॉर्म नहीं भर पाएंगे। ये तो आप सभी को अच्छे से पता होगा कि scholarship के फॉर्म की डेट आखिर क्यों बढ़ाई गई है। Scholarship के फॉर्म से संबंधित कुछ अपडेट आई थी जिस कारण से स्टूडेंट ज़्यादातर फॉर्म नहीं भर पा रहे थे। अभी तक वो प्रॉब्लम स्टूडेंट्स के सामने आ रही है, अभी तक कोई भी स्टूडेंट scholarship का फॉर्म नहीं भर पा रहा है। तो इस प्रॉब्लम का समाधान तभी होगा जब आप अपने janAadhaar कार्ड को अपडेट करेंगे। तो अगर आप वाकई scholarship का फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपको आज ही अपने janAadhaar कार्ड को अपडेट करवा देना चाहिए, क्योंकि अगर आप आज janAadhaar कार्ड को अपडेट करवाएंगे तो आने वाले आगे के कुछ दिनों में आप scholarship का फॉर्म भर पाएंगे। अगर आज आप scholarship का फॉर्म भरना चाहते हैं और अगर आपने janAadhaar कार्ड को अपडेट नहीं करवाया है तो आप scholarship का फॉर्म नहीं भर पाएंगे। और अगर आप निश्चित हो जाते हैं इस बात से कि डेट बढ़ा दी गई है, आराम से scholarship का फॉर्म भर देंगे और आखिरी के दिनों में आप scholarship का फॉर्म भरने जाते हैं तो मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि आप scholarship का फॉर्म कभी भी नहीं भर पाएंगे। अब अगर आप आज janAadhaar कार्ड को अपडेट करवाते हो तो अगले कितने दिनों में आप scholarship का फॉर्म भर पाएंगे, इसके बारे में बात करें तो जो पहली अपडेट है जिसमें कि आपको janAadhaar कार्ड में जाति और मूल लिंक करवाना होता है, तो अगर आप आज जाति या मूल janAadhaar कार्ड में लिंक करवाते हो तो वो तुरंत ही अपडेट हो जाते हैं। अगर आपके scholarship के फॉर्म में सिर्फ ये एरर आ रहा है, वहां पर बताया जा रहा है कि आप अपनी जाति या मूल को janAadhaar कार्ड में अपडेट करिए, तो आप तुरंत ही अपडेट करके scholarship का फॉर्म भर सकते हैं, वो तुरंत ही अपडेट हो जाते हैं। अब जो दूसरी अपडेट है जिसमें कि हमें प्रत्येक सदस्य की आय अपडेट करनी होती है, इसे अपडेट होने में काफ़ी टाइम लगता है। इसे अपडेट होने में उतना ही टाइम लगता है जितना कि हम janAadhaar कार्ड में कोई और डिटेल अपडेट करते हैं। वो janAadhaar कार्ड वेरिफिकेशन के लिए जाता है, उसके बाद अधिकारियों द्वारा पास किया जाता है, उसके बाद सिस्टम पर जाता है, उसके बाद वो डिटेल अपडेट होती है। तो इसमें लगभग सात से आठ दिन तो आराम से लग जाते हैं और कई बार बीस बीस दिन तक लग जाते हैं। तो आपको आज ही अपने janAadhaar कार्ड में प्रत्येक सदस्य की इनकम अपडेट करवा लेनी चाहिए। अब ये जरूरी नहीं है कि आपकी कोई इनकम नहीं है तो आप अपने janAadhaar कार्ड में इनकम अपडेट न करवाएं। ये अनिवार्य है कि आपको आपके janAadhaar कार्ड में आपकी इनकम अपडेट करवानी होगी। अगर आपकी कोई इनकम नहीं है, आप एक भी पैसा नहीं कमाते, तो वहां पर आप जीरो इनकम अपडेट करवा सकते हो। वहां पर आप अपनी इनकम जीरो दिखा सकते हो, लेकिन वो आपको दिखानी जरूर पड़ेगी। वहां पर आपको वास्तविक वार्षिक आय में जीरो इनकम अपडेट जरूर करनी होगी। बाकी janAadhaar कार्ड में इनकम किस तरह से अपडेट करनी है ताकि आप सही से scholarship का फॉर्म भर पाएं, इसके लिए मैंने एक कंप्लीट वीडियो बना रखा है, आप वो वीडियो देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि scholarship के फॉर्म पर यह जो एरर आ रहा है जिसमें बताया जा रहा है कि आप अपने janAadhaar कार्ड में इनकम अपडेट करिए, इसका समाधान क्या होगा। तो अगर आप वो वीडियो देखेंगे तो आप कंप्लीट डिटेल में समझ जाएंगे। तो दोस्तों अब आपको जानकारी समझ में आ गई होगी कि डेट बढ़ाने से कुछ नहीं होगा, पहले आपको अपने janAadhaar कार्ड को कंप्लीट अपडेट करवाना होगा।
आप अपने janAadhar कार्ड को कंप्लीट अपडेट करवा कर रखें। उसके बाद आप चाहें तो दो दिन लेट फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन अगर आपका janAadhar कार्ड की अपडेट नहीं होगा तो आप scholarship का फॉर्म तो भर ही नहीं पाएंगे, चाहे डेट कितनी भी क्यों ना बढ़ाई जाए। तो आपको इस बात को ध्यान में रखना चाहिए कि आपको अभी अपने janAadhar कार्ड को अपडेट करवाना है। तो दोस्तों, अगर आप मेरी बात से सहमत है तो आप मुझे comment में जरूर बताइए। इसी के साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, share करिए और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। इसी के साथ अगर आपके मन में कोई सवाल या सुझाव है या फिर scholarship के फॉर्म में आपको कोई और दिक्कत आ रही है तो आप comment में बता सकते हैं।